हलो दोस्तों स्वागत आपका सुधी टेक्निकल में आज हम आटो मेनुवल मोड में किसी मोटर की कंट्रोल बारिंग किस प्रकार से करते हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे चलिए देखते हैं चलिए शुरुबात करते हैं यह हमारा पील सी हो गया पील सी में दो दो टाइप के मोडियूल होते हैं एक इनपुट मोडियूल होता है एक आउटपुट मोडियूल होता है इनपुट और आउटपुट यह इसमें डिजिटल भी होता है और अनलोग भी होता है हम यहाँ पे डिजिटल मोड्यूल का प्रियोग करेंगे क्योंकि हमको बिट बाइट के फार्म में किसी भी सप्लाई को देना है और लेना है अनलोग का प्रियोग हम टेंप्रेचर वगरा किसी भी कंट्यूनस सिग्नल्स को लेने के लिए करते हैं तो अभी हम PLC पोस्टन के बारे में बहुत ही सॉर्ट फॉर्म में जानेंगे और इसके बाद अगले किसी अगले वीडियो में हम PLC सी बारे में अब को पूरा बताएंगे यहां पे जो ऑउटपूट है PLC हमको किसी भी starter को on करना है तो उसके लिए लिए हम PLC जो जनरेट होगा यह PLC जो ऑउटपूट है यह एक relay में जाएगा यह 1 relay है यह झाल आपरेंट होगा यह एक खोगा common तो यहां से अब हम यहां पर एक सर्कुट बना लेते हैं पेले एक स्टार्टर का सर्कुट बनाते हैं यह ओवरलोड रिले हो गया इसके बाद इसके बाद यहां पर इमर्जेंसी उज़ कराएं इमर्जेंसी स्टॉप पुस बटन इमर्जेंसी स्टॉप पुस बटन इसके बाद यहां पर यहां पर जो सप्लाई है दो मोड में चली जाएगी एक तो आटो में दूसरा मैनूल में यहां पर आटो में जो हमारी यह ओटो में सप्लाई जाएगी यह हमारी सप्लाई है यह आरवन रिले आरवन रिले के एनो से होके जाएगी और यहाँ जो दूसरा contact गया है यह manual के लिए आया है माफ कीजिए इसको हम cut करते हैं यह manual के लिए आ गया है अब यह जो manual है manual mode पे और इसके साथ auxiliary contact auxiliary contact यह manual यह on के लिए on push button यहाँ यूज करेंगे और यह auxiliary contact यह coil C1 यह contactor की coil यह contactor की coil C1 है अब हम इसको समझ लेते हैं जब हमारा PLC का output generate होगा R1 relay यहां पे latch होगा close होगा यह command जाएगा R1 relay पे तो यहां से जो supply आ रही है हम यहां जब auto mode पे यहां पे यहां टूबे स्षिच यूज कर रहे है यहां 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 टूबे सेलेक्टर सुच यूज कर रहे हैं और R1 जब हमारा PLC कमांड देगा PLC कमांड देगा तो PLC कमांड देगा तो यह R1 रिले एक्टिव होगा R1 रिले एक्टिव होगा और यहां से सर्किट तियार होगा और यह C1 C1 जो है आप यहां पर teve वियार्ण कोमांड देगा PLC आउटपूर्द से कमांड देखर भी यह सर्कितैराहों यहां पर सिगनल और आएगा n आप र्वन यहां पर कॉंटेक्ट बनेगा और यहां पर पर कमांड यहां पर कॉंटटेक्ट में जाएगा और यहां पर C बन जो है, auxiliary contact, वो भी इसके साथ hold हो जाए, जैसी यह hold होगा, auxiliary contact में supply जाएगी और यह hold हो जाएगा, इस प्रकार हमारा मसीर on हो जाएगी, अब हम यह भी बता दें, ति PLC, आप यह जान रहे हो कि PLC में output command कहां generate होगा, output command किसी भी HMI, या SCADA, जो हम PC से command देंगे, वो हम PLC में command देंगे, PLC में command करेंगे, PLC processing के बाद यह output generate करेगा, यह output जो generate होगा, यह output generate होगा, यह एक relay को command देगा, जो relay operate होगा, तो यह relay होगा, relay, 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 relay का contact यह है, इस relay का contact यह है, और जब हम यह auto mode पे रखेंगे, जब auto mode पे रखेंगे, तो यह on होगा, यह रेले यहां command देगा और यह circuit complete होगा और यह hold हो जाएगा इस पकार यहां पर अगजली contact होके on हो जाएगा लेकिन अभी हमारा यहां है यह है कि हमारी PLC को कैसे पता चलेगा कि हमारी इसको common में गया और यह no में गया relay R2 और यहां पर यहां पर यह कॉयर A1 थी यहां पर A1 और A2 A1 और A2 230 बोल्ट और यहां 24 बोल्ट यह 24 बोल्ट क्योंकि इसका कमांड इस relay में 24 बोल्ट का कमांड गया है और यह relay activate हुआ है यहां पर यहां पर जो field में है यहां 230 बोल्ट यहां 24 बोल्ट का भी relay हम यूज़ कर सकते हैं 24 बोल्ट का भी relay यूज़ कर सकते हैं यह 24 बोल्ट का कमांड भी दे सकते हैं यह A1 A2 तो यहां पर एक है जीवन फोल्ट होगा इसे यह उपकल यहां पर इस रिले में यह रिले जैसे यह अक्टिव होगा तो डि आई डिश्टल इंपुट सिग्नल जाएगा और यह इसको बता देगा पील सी को कि हमारे यह इस सिस्टम ऑन हो चुका है यह सिस्टम आन हो चुका है और अब हम मैन् मोड में on हो गया तो ऐजे dual starter की तरह होगा ड्याल starter में यहाँ पे हम यहाँ से content पूरा cut जाएगा इससे हमारा content खतम हो जाएगा अब यहाँ पे ऑन यहाँ पर on push button push करेंगे तो यहivaun Contawriter कांटैक्टर सब्सक्राइब hold होगा और C1 latch होगा और यह हमारा contactor start हो जाएगा और machine on हो जाएगी इस प्रकार हम किसी भी machine को auto और manual दोनों mode में operate करते हैं